है लो एवरीवन वेलकम टू अग्रिकल्चर टाट 24-7 और या टाट 24-7 बच्चो जैसा कि हम लोग रोज आपस के साथ मिलते हैं हम लोग की क्लास चल लए है सस्टेंट अग्रिकल्चर ओफिसर्स की तो उस क्लास की आज हम लोग फिर से नई क्लास के साथ रूए हैं हम लोग समय क्रॉप्स पढ़ रहे हैं यानि कि production technology of fruits पढ़ रहे हैं क्योंकि काफी लंबा स्लैवर्स है और समय का थोड़ा सा आभाव है जिसकी वजह से हम लोग थोड़ा सा स्पीड में चल लाए हैं तो आज हम लोग नई क्रॉप के साथ फिर यहां पर पस्तित हुए हैं नई क्र अली से जुड़ जाईए और हम लोग सुरू करते हैं आज का अपना session आज का session काफी मज़ेदार होने वाला है आज की जो crop है वह हम लोग पढ़ेंगे आवला काफी important crop है बहुत सारे questions यहां से बनते हैं ठीक है और आज हम इसको पढ़ेंगे और बच्चो एक आपके लिए announcement है कि साम की जो 7 वजे की होटी कल्चर की class हम लोग की होती है वो 7 वजे की class में आज MCQ होने वाले हैं और आज का जो target MCQ का 50 question मैंने रखा है तो मैं 50 question आपको कराऊंगा तो साम को 7 वजे भी जुड़ना ना भूलें तो बच्चो शुरू करते हैं आज की अपनी class आज की हमार भी लिखते हैं कहीं कहीं एक तो A, O, N, L, A करके हम लोग लिखते हैं ये भी सही है और अगर आपको अमला भी लिखा मिले तो भी आपको ये सही है तो बच्चो इतनी बात आपको समझ में आ गई फाइलेंथस, एमबैलिका, कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि हमने तो एमबैलिका ऑफिस इनेलिस पड़ा आया इसका नाम और यहां पे सर आपने लिखा है फाइलेंथस, एमबैलिका तो देखो बच्चा ये नाम्स हैं कभी-कभी बदले गए हैं कुछ नाम उनके सिनोन टाइब के होते हैं तो अगर आपको फाइलेंथस, एमबैलिका भी लिखा मिले तो आप उसको परिशान होने की जरुवत नहीं है ये भी उतना ही 100% सही है जितना की आपका एमबैलिका ऑफिस इनेलिस था ठीक है तो यहां से आप परिशान होने की जरुवत नहीं कभी-कभ होता है ये नए नाम है जो कभी परिवर्तन आ जाते है ठीक है तो परिवर्तन आ जाने की वज़े से अगर आपको ये नया नाम मिलता है साहिद आप से पूछ लेता है तो आप अगर नया नाम आप्शन में दिखा है तो आप इसको सही करेंगे और ये बिलकुल सही है फाइ यह कह रहा है कि जो आपकी U4BAC family होती है, यानि कि U4BAC family में जो भी पौदे आते हैं, वो कैसे होते हैं, या तो वो 0 fights होते हैं, 0 fights क्या होता है, आप मुझे बताओ, पहले comment करके, नहीं तो मैं फिर आपको explain करूंगा, ठीक है, 0 fights, the cacti or succulents belong to this family, यानि कि good afternoon बिलाल, ठीक है, तो 0 fights जो होते हैं, वो किस से belongs करते हैं, वो आपके U4BAC family से belong करते हैं, बचा आमला की जो family है U4BAC, बहुत important family है, आप से question यहां से बहुत जादा बनते हैं, good afternoon रचना, ठीक है, उसके बाद आमला is a hardy drought resistant fruit tree, ठीक है, कैसा? hardy और drought resistant, hardy का मतलब यह होता है, कि यहां पे चाहें आपका temperature कम या ज़्यादा भी हो जाए, तो भी इसको कोई फरक नहीं पड़ता है, और आपका जो water का condition है, अगर stagnate भी हो जाता है, या drought भी हो जाता है, तो भी इसको कोई फरक नहीं पड़ता है, तो इसलिए इसको hardy ब ग्रो होने वाले plants, बिल्कुल सही बात बताई है बच्चा आपने, zero fights वो plants होते हैं, जो कहां पे, arid zone में grow करते हैं, जो या water की scarcity से grow करते हैं, वो आपके क्या कैलाते हैं, वो आपके zero fights plants कैलाते हैं, ठीक है, बिल्कुल सीधी सी बात है, good afternoon, good afternoon बच्चा, ठीक है, zero fights desert area, little water मे grow होते हैं, बिल्कुल सही बात कही है, zero fights आपके, जहां पे water की scarcity होती है, या arid zone में जो grow करते हैं, ठीक है, वो आपके zero fights होते हैं, a rare combination of character is its ability to withstand water stagnation too, मैंने आपको बताया, कि ये hardy होता है, यानि कि ये आपका temperature कम या ज्यादा में भी कोई दिक्कत नहीं है इसको, ठीक है, और अगर आपके drought की condition है, तो भी इसको कोई दिक्कत नहीं है, even अगर stagnation हो गया पन, water का, यानि कि बारिस आपकी ज्यादा हो गई, और वहाँ पे water का stagnation हो गया, तो भी क्या दिक्कत है, तो भी इसको कोई समस्या नहीं होती है, इतनी वा समझ में आई बच्चो, आई की नह आई, ठीक है, it is also known as amla, amli, ठीक है, neily, etc, the amla fruit are the rich source of vitamin C, मैंने आपको बताया है, कि जब मैं आपको guava पढा रहा था, तब मैंने आपको बताया था, कि जो amla है, वो vitamin C का बहुत अच्छा स्रोत होता है, vitamin C amla में ज्यादा होती है, as compared to guava, ठीक है, मैंने आपको ये भी बता कि जो सबसे ज़्यदा vitamin C होती है, वो barbidas cherry में होती है, किस में, वो cherry नहीं, cherry एक tropical fruit है, एक आपकी barbidas cherry है, तो barbida cherry में आपका, क्या, barbidas cherry में आपकी सबसे ज्यादा, उसके बाद आता है आपका aula, उसके बाद आपका आता है guava, और उसके बाद आता है aip citrus, ये चार sequence होते हैं यहां से बिलकुल बहुत सारा कोश्चन आपका पूछा जाता है इस बात का बच्चो ध्यान रखे अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा हो तो like, share और subscribe जरूर करें और भी लोगों तक इसको पहुंचाएं ताकि और भी लोग हमारे साथ जुड़ें ठीके बच्चा इतन and we grown in variable soil condition tolerates salinity and alkalinity यह कह रहा है कि यह कैसा यह आपका subtropical plant है कैसा है आपका subtropical plants है preferred by preferred dry climate यानी कि जैसे मैंने जीरोफाइट की जब बात की थी तब ही आप समझ गये होंगे कि यह जो dry climate है उसको पसंद करता है क्यों क्योंकि arid zone में जो condition होती है या arid reason में जो condition होती है वो आ कैसी होती है वो mostly आपकी dry होती है देखो बच्चा dry होने का कारण दो है पहला dry होने का कारण जब वहां पे water की scarcity है यानी की rainfall कम है तो जब rainfall कम होगी तो आपको मालूम है कि वहां पे humidity क्या होगी कम होगी जब humidity कम होगी तो humidity कम होने की वजएसे ही क्या होगा humidity जब कम होगी व नहीं होगी बता उल्ली से बिलकुल होगी ठीक है उसके बाद लिखा है tolerance salinity and alkalinity तो बात करते हैं pH की अगर आपका pH 8.5 के उपर भी हो जाता है ठीक है अगर आपका pH 8.5 से अधिग हो जाता है तो भी ये वहाँ पे क्या कर जाएगा तो भी वहाँ पे ये grow कर जाएगा इसको कोई समस्या नहीं आएगी इतनी बास बन में आई बच्चो चलो आगे देखते हैं उसके बाद कह रहा है कि planting material क्या planting material या propagation ठीक है क्या propagation planting material आप किस से त्यार करेंगे तभी आपका होगा जब आप propagation करेंगे ठीक है ठीक है soft wood grafting and patch budding किस से soft wood grafting और patch budding दो आपकी mostly techniques होती है जो planting material में आपकी इस्तेमाल होती है ठीक है कैसे दो आपकी techniques होती है जो planting material में ठीक है दो आपकी planting material सौरी बच्चो माफ करना ठीक है soft wood grafting और patch budding दो ये techniques है propagation की जो सबसे ज़्यादा इसमें इस्तेमाल होती है ठीक है propagation इसका seed से भी होता है किस से होता है seed से भी होता है लेकिन इसके problem है problem क्या है कि seed में dormancy पाई जाती है और dormancy होने की वजए से क्या होता है seed में जब dormancy होती है तो dormancy होने की वज़े से germination इतने fast होता नहीं है तो हम अपनाते है method vegetative propagation का और vegetative propagation में हम लोग grafting और bedding दो method अपनाते है अगर अब आप यहां से आप से अगर question बन जाए किसमें अगर यहां से आप में question बन जाए कि आवले का जो प्रफोगेशन है वो किस से करते हैं तो आप यहां पर दो चीज़ें पढ़ रहे हैं तो आप यहां पर confuse होने की जरूरत नहीं है confuse होने की जरूरत इसलिए नहीं है कि जो commercial method है यानि कि सबसे ज़्यादा जो technique अपनाई जाती है वो आपकी patch wedding अपनाई जाती है कौन सी? patch wedding आपकी अपनाई जाती है तो आपको option में patch wedding मिलेगा तो अगर आपको patch wedding दिखता है तो आपका सही option जो होगा वो patch wedding का होगा इतनी वासमज में आई? ठीक है? ठीक है ना? चलो अब आगे बात करते हैं planting की जिसकी planting की बात करते है seed dormancy present हाँ बच्चा seed dormancy present होती है अगर इसकी dormancy आपको break करनी है तो dormancy break करने के लिए इसको running water में कैसे running water यानि कि जो बहता हुआ पानी है उसमें आप इसको एक से साथ दिन तक गर रखते हैं एक से साथ नहीं साथ से बारा दिन तक सेवन टू टू टल्व डेस तक अगर आप इसको running water में रखते हैं तो क्या होता है तो यह seed जो आपका है वो germination के लिए eligible हो जाता है यानि कि germination के लायक आपका हो जाता है तो इतना कोई नहीं करता है कि उसको साथ से बारा दिन तक running water में रखे और उसको proper देखे तो इस वज़ए से लोग अपनाते हैं क्या मैंने आपको बताया था vegetative propagation इसलिए फाइदेवन है क्योंकि यह बहुत चीफ होता है और convenient होता है और easiest method होता है ठीक है इतनी बात सब्सक्राइब अब बात करते हैं planting की time की तो plant during July August with a spacing of 6 गुड़ा 6 यानि कि 6 into 6 meter in a pits of 1 into 1 or 1.25 meter कह रहा है कि July August में करते हैं क्यों July August में करते हैं मैंने आपको बताया था कि July August रहनी का season होता है और आपका यह hardy plant है तो उस time पे मुआशितर परियाप्त रहता है तो plant की survivability के chances हैं वो कैसे होते हैं वो बढ़िहा होते हैं या बहुत जादा होते हैं जिस वजह से हम इसको कब plant करते हैं हम इसको rainy season में plant करते हैं with the spacing of कितना 6 into 6 meter ठीक है 6 गुड़ा 6 meter की हम लोग spacing करते हैं और जो pit का size है वो normally 1 meter होता है ठीक है कितना होता है वो 1 meter भी होता है या 1.25 भी कर सकते हैं बिंसी कह रही है chemical treatment भी होता है dormancy break के लिए हाँ बच्चा बिलकुल होता है अलग-अलग crops के लिए अलग-अलग तरीके हैं dormancy break करने के लिए chemical में जैसे आप potassium nitrate ठीक है आप इस्तेमाल कर सकते हैं आप thaiouria का इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन जरूरी नहीं है कि जो chemical आप जैसे H2SO4 का भी इस्तेमाल कर सकते हैं break करने के लिए ठीक है तो जरूरी नहीं वो सारे crops पे लागूओ हाँ होता जरूर है chemical treatment होता है जैसे अगर आपको bear का dormancy अगर break करनी है तो आप H2SO4 का इस्तेमाल कर सकते हैं आपको गवावा की dormancy break करनी है तो आप H2SO4 का इस्तेमाल कर सकते हैं potassium nitrate का इस्तेमाल कर सकते हैं dormancy को break करने के लिए जैसे आपको आलू की dormancy break करनी है तो आप उसके लिए थायो यूरिया का इस्तेमाल कर सकते हैं ये सारे chemicals हैं जो chemically used होते हैं dormancy break करने के लिए इतनी बात समझवाई अच्छा आगे बात करते हैं the seeds are hard and take long time to germinate मैंने आपको अभी बताया था कि seeds से germination किसलिए नहीं होता है क्यों? seeds इसके hard होते हैं और take long time to germinate germinate होने में ज़्यादा समय लेते हैं hence the seeds should be treated with concentration H2SO4 आगे है यहाँ पे? ठीक है? आगे है H2SO4 से क्या करते हैं? H2SO4 से concentrated H2SO4 से कितने मिनिट के लिए? तीन मिनिट के लिए करते हैं then washed with water and soaked in 500 ppm आप जबरेलिक acid for 24 hours कह रहा है कि तीन मिनिट के लिए H2SO4 में डालते हैं dormancy break होती है और उस क्या करते हैं? 500 ppm जबरेलिक acid में यानि GA3 के solution में डाल देते हैं कितनी तर के लिए? 24 गंटे के लिए ठीक है? तो ये आपका क्या हो जाता है? यहां से आपकी dormancy break हो जाती है इतनी वास वानिवाई बच्चा चलो अब आगे देखते हैं manures and fertilizers की बात करते हैं किसकी? manures और fertilizers की ठीक है? तो manures और fertilizers की बात करते हैं तो manure and fertilizer bearing tree ठीक है? Fym जो आपका डालते हैं वो कितना डालते हैं? वो आपका 10 kg डालते हैं कितना Fym डालते हैं बच्चा? वो आपका 10 kg डालते हैं ये पर-tree की बात है कितने की? पर-tree की किसकी? पर-tree की ठीक है? इतनी वास वास में आई? nitrogen आपका 200 gram phosphorus आपका 500 gram और आपका potassium 200 gram 200, 500 और 200 यानि कि 252 के ratio से आपका क्या करते हैं आपका इसमें आपकी fertilizer apply करते हैं बच्चो अगर session आपका अच्छा लग रहा हो आपको तो like, share, subscribe जरूर करें ठीक है इससे थोड़ा सा अच्छा लगता है आपको भी चीजें हम अच्छी देते हैं तो आप भी थोड़ा सा मेरे लिए मेनत जरूर करिए ठीक है उसके बाद यहाँ पे एक line लिखी है एक line क्या लिखी है manuring to be given immediately after pruning ठीक है क्यों यहाँ पे यह क्यों लिखा है यह कह रहा है कि जो manuring यानि कि जो हम fertilizers provide कर रहे हैं या जो हम क्या बोलते हैं आपका क्यों हम उर्वरक दे रहे हैं fertilizer दे रहे हैं या manures दे रहे हैं वो कब देनी चाहिए वो immediately after pruning यानि कि जब हम pruning करते हैं उसके तुरंट बात देनी चाहिए ठीक है क्यों क्यों कि आपको मालूम है जब pruning करते हैं तो काफी सारी जो energy है यानि कि जो इसकी stored energy होती है बहुत सारी branches आप हटाते हैं तो उसमें nutrients का flow बिगड़ जाता है जिसके लिए उसको nutrients का flow maintain करने के लिए क्या करते हैं आप उसको fertilizer या manures देते हैं इतनी बात समझ में आई बच्चा इतनी बात अगर समझ में आई तो आगे चलते हैं आगे बात करते हैं training और pruning की training और pruning की the main branch should be allowed to appear at a height of 0.5 to 1 meter above the ground level यह कह रहा है कि जब हम training करते हैं तो training में plant को पहले हम 0.75 meter या 1 meter की उचाई तक क्या करते हैं हम इसको grow कराते हैं बिना कोई काट छाट के ठीक है इतनी बात समझ में आई उसके बाद plant should be trained to modified center leader system किसमें देखो center leader system और modified center leader system और open center system यह आपके तीन techniques तीन method हैं किसके training के मैंने आपको बताया है साइध इस class में ना बताया हो तो सामकुछ 7 वजे वाली जो class रहती है उसमें मैंने आपको बताया जरूर होगा तो मैंने आपको बताया था कि जो आपका open center system है उसमें हम उसका head back कर देते हैं ठीक है जो center leader system है उसमें हम उसका बिना head को यानि कि बिना central access को काटे हैं हम उसको उपर तक grow कराते है लेकिन जब हम modified की बात करते हैं यानि कि ऐसा system जो center leader system और open center system दोनों से मिल के बना आए यानि कि दोनों की जो अच्छाईया है उसमें जोड के उसको बनाया गया है उसका modification किया गया है तो इसमें पहले हम plants को 0.75 to 1 meter तक हम grow कराते हैं और उसके बाद हम इसका head back कर देते हैं यानि कि इसमें दोनों दोनों system के इसके दोनों system के open center system के भी और center leader system के दोनों के गुड़ाएं इसलिए हम इस technique को अपनाते हैं तो हम कौन सी technique अपनाते हैं modified center leader system ये बात आपको समझ में आ गई होगी ठीक है 2 to 4 branches with a wide crotch angle ठीक है मैंने आपको crotch angle भी समझाया था कि crotch angle जितना narrow होगा उतने ही आपकी branch के तूटने के chances ज़्यादा रहते हैं जितना ही crotch angle wide होगा उतनी ही आपकी branch मजबूत होगी मैंने आपको बताया था कि ये अगर plant का आपके axis है और ये कोई branch आपकी यहाँ से grow ही है तो इस angle को क्या बोलते हैं crotch angle बोलते हैं तो ये crotch angle जितना छोटा होगा उतना ही branch आपकी कमजोर होगी ये crotch angle जितना आपका बड़ा होगा ठीक है उतनी ही आपकी branch क्या होगी मजबूत होगी तो कह रहा है दो से चार branches आपको रखनी है with a wide crotch angle यानि कि जो crotch angle है वो कैसा होना चाहिए वो बड़ा होना चाहिए ठीक है इतनी वास्वन में आई कैसा होना चाहिए वो crotch angle बड़ा होना चाहिए क्योंकि जब crotch angle बड़ा होगा तभी क्या होगा तभी बच्चा आपकी जो branch है वो मजबूत होगी ठीक है appearing to the opposite direction should be encouraged in early years यानि कि चारो branches एक साथ नहीं होनी चाहिए अलग अलग direction में एक दूसरे के opposite होनी चाहिए ठीक है during March, April pruning and thin the crowded branches कब March, April में March, April में कह रहा है कि आपको prune करना है या thin करना है यानि कि आपकी pruning का जो time है वो March, April है और कौन सी branches को जो crowded branches है यानि कि बहुत ज़्यादा जहां पे क्या है बहुत ज़्यादा branches यहां पे निकली हुई है provide maximum fruit bearing area to the tree यानि कि जो disease, damage और आपकी जो branches है या जो downward hanging branches है उन सब को हटाना क्या है जहां पे वहां का crowd खतम होगा तो fruiting area जो है वो आपका वहां पे बढ़ जाएगा इतनी बास होन में है बच्चा इतनी बास होन में आगे बढ़े चलो आगे देखते है अब बात करते हैं variety की किसकी? variety की ठीक है? तो variety की बात करते हैं पहली यह आपकी बनारसी उसके आद N.A.7 क्रिस्ना, कंचन, चकिया और BSR1 ठीक है? यह आपकी 5-6 variety है यह आपे लिखी हुई है कौन-कौन सी? बनारसी N.A.7, क्रिस्ना, कंचन चकिया और BSR1 देखो जो आपकी क्रिस्ना variety है इसको N.A.4 भी बोलते हैं क्या बोलते हैं? N.A.4 और जो कंचन है इसको N.A.5 भी बोलते हैं ठीक है? यह दो variety है एने का मतलब है आपका यह आचार नरेंद यूनिवस्टी जो फैजाबाद में है कहाँ पे? UP फैजाबाद जब इसका नाम बदल गे अब आयोध्या जो कर दिया गया है तो यह उत्तर परदेश में जो आचार नरेंद यूनिवस्टी है तो N.A. वाली जो भी variety है ठीक है? कृष्णा कंचन और N.A. 7 यह जो भी variety हैं कहाँ से निकली है? यह आपकी फैजाबाद से यानि की अयोध्या से निकली हुई variety आपकी है ठीक है? इतनी वास्वन में आई ठीक है? इतनी वास्वन में आई N.A. 4, N.A. 5, N.A. 7 कृष्णा कंचन ठीक है? यह आपकी variety है उसके बाद बात करते हैं किसकी? उसके बात करते हैं common insect और paste की जिसकी कोछ इसमें insect paste लगते हैं इसमें एक insect लगता है कौन सा? आपने नाम सुना होगा आपने नाम सुना होगा इंसेक का bark eating caterpillar नाम सुना होगा आपने यह आपका आवले में भी लगता है आपके ग्वाबा में भी लगता है आपके जामुन में भी लगता है ठीक है? कई सारे उसमें लगता है हाथी जूल, the fruit, necrosis and the named as Francis हाँ बच्चा बहुत सारी variety हैं मैंने कुछ variety आपको लिखी हैं यहां पर जो important है ठीक है? काफी variety है ऐसा नहीं है, variety अगर केवल specially variety के ले जाएंगे तो धेल सारी variety मिलेंगी, आप इतनी variety हैं कि आप याद नहीं कर पाओगे ठीक है? तो यह मैं जो बता रहा हूँ आपको bark eating caterpillar यह आपने देखा है आपने देखा होगा लेकिन साइद आप इसको जानते नहोंगे bark eating caterpillar जो insect है वो आपके किसमें लगता है? वो आपके लगता है ठीक है? वो आपके लगता है किसमें? मैंने आपको बताया आवले में और उसके बाद आपके लगता है जाम में और आपके लगता है गौअब आपने देखा होगा कि जो S Stem होता है asypand में छोटा सा होल हो जाता है और होल के आसपस यहां पर देखा होगा आपने ब्लैक कलर का जैसे आपकी चाय होतीजी ना चाय की पत्ति ठीक है? जो आप चाय पीटें हैं गर पे học प्धे आपने चाय की पत्ति देखी है वैसे ही सेम जाय की पति के ऐसे छुटे छुटे ब्लैक किलर का उसी होल के अस पस काफी सारा मेडेयालんな होता है देखने में ऐसा लगता है जैसे चायगी पत्ती किसी ने वहां पे चिपका दियू तो वो दरसल क्या होता है वो bark eating caterpillar भार खाने के बादी उसको वहां पे ऐसा बनाता है ठीक है तो यह आप case में लगता है, बार को खाता है, बार के जो आपका main branch है आपका stem है उसके अंदर एक hole बनाता है या इसके अंदर क्या बनाता है एक tunnel बनाता है ठीक है एक tunnel बनाता है और उसी tunnel में रहता है तो आप अगर spray भी करेंगे ना तो उसी मरने वाला नहीं होता है यतनी वा समझ में आई तो क्या करते हैं इसको मारने के लिए उसके अंदर kerosene oil kerosene oil समझ उसको बंद कर देते हैं चाहें गीली मिट्टी से या कॉटन से, इसको मारने का तरीका होता है, कुछ मैंने आपके इंसेक्ट आप यहां पर लिखे हुए हैं, जिनके उनके बोटेंकल नेम से लिखे हुए हैं, आइधिंग आपने सब पढ़ लिए होंगे, तो यह भी कुछ हैं, जहां से आपके बैग्यानिक नाम बनते हैं, ठीक है, हाँ, रचना ने देखो, उसका नाम लिखा है, तो यह सारी चीजे हैं, सर राजस्तान परी PG के लिए सफिसेंट होगी, क्या यह क्लास, अगर मैं regular अटेंट करूँ, हाँ बच्चा, बिलकुल अटेंट, बिलकुल तक YouTube पे चलता है, उसमें आपके सारे subject किराएTube कराहे जा रहे, Agonomy आपकी जनेटिक्स पर आपकी पर बाया जा रही आपकी pathology पर ओर रही मैं ہ thickness पर पडा रही है एक मैं आपकी वो पर आती है forestry, तो ऐसे करके सारी classes पांट बज़े से लेके 10 बज़े तक चलती हैं, रोज रेगुलर रहती हैं, तो आप वहां से भी जॉइन कर सकते हो, आपको काफी help मिलेगी, और ये जो session रहे हैंगे, ये सारे courses यही है कि जो भी आपके exams आते हैं, यानि कि जो एक तरीके से foundation course type का है, कि नाम इसका foundation ताकि आपके सारे exams cover करें, ठीक है, ये aphed है, ये white fly है, ये bug है, ये leaf roller है, ये नाम्स आपको बच्चा याद करने पढ़ेंगे, एक नई, दो नई, दस बार पढ़ोगे, तब जाके आपको नाम याद होंगे, बहुत सारे confusions रहते हैं इनके नामों में, आपको ये नाम याद करने होंगे, ठीक है, तो ये आज की हमारी class थी, समय का थोड़ा सा अभाव रहता है बच्चा, क्योंकि हम लोगों के पास यहाँ पर आदा गंटा मिलता है, तो आदे गंटे में बहुत सारी चीजें, कुछ छूट भी जाती है, सारा content आपको नहीं मिल पाता है, कोसेस हमार पारी class थी, ये हमारे complete foundation courses है, ठीक है, ये agriculture का महापैक है, ये agriculture का complete foundation course है, जो भी बच्चे किसी भी exam की त्यारी कर रहे हैं, ये उसी के हिसाब से course design किये गए है, complete video recorded courses है, और इसमें आपको एक live session भी मिलता है, doubt session जिनको दिक्कत होती है, ये आप जाके od443, odisha वालों के लिए है, जो od443 code, ये उन बच्चों के लिए है, जो odisha वाले बच्चों का assistant agriculture officers के लिए batch purchase करना चाहते हैं, ये उनके लिए discount है इस पे, और जो foundation batch purchase करना चाहते हैं, वो y443 apply कर सकते हैं, y443 apply करके आप, अगर आपको लगता है कि आपको जरूरत है, तो आप इसको purchase कर सकते हैं, अ तो free of cost हैं, तो अगर आपको अच्छी लगती है, तो आप जरूर जुड़िएगा, और session को like, share और subscribe जरूर करिएगा, ठीके बच्चा, सामको साथ वज़े हम फिर मिलेंगे होटी कर्चर के साथ, नई crop के साथ, ठीके, तब तक अपना ध्यान रखिए और जैहिंद,